हम एक सरिस्मेन का कोई परतनीदी नहीं कर रहे हैं बट हम अपना दुख है मैं क्या उनके तक पहुंचाना चाहा हूं कि किरपया करके हमारे बीवाल बच्चे हैं हम भी बीस साल पचीस साल तीस साल जो सेना में जॉब करते हैं बॉर्डर पर रोक्षर करते हैं फिर यहां आन सब्सक्राइब करते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं डाइंडिया टॉप मैं हूं आदेश पूरी बिहार से सेना में जाने वाले बहुत सारे लोग और आपको बता दे कि 15 साल बाद जो है वह रिटार्मेंट वोलेंटरी ले सकते हैं और सभी लोग का यह इच्छा होता है क कि वो अपने राज में आकर अपनी सेवाएं दे लेकिन आपको बताएं कि बिहार सरकार ने बहुत सारी परिच्छाओं में एक जो आर्मी मैन हैं उनके लिए पद निकालने का सिलसला बंद कर दिया है उदहारन सोरू बाइसो तेरा दरोगा का भी एक जान चल रहा है इसमे सेना के लिए जो सेना से रिटार है या फिर सेना से छोड़ के आया है उनके लिए कोई सीट का प्रावधान नहीं किया गया है हम है अभी मोतिहारी में मोतिहारी में ही एक फिसकल टेनर है एक सर्विसमेन है बहुत सालों देश की सेवा किये लेकिन इनका सीधा कहाना है कि मे पास उठाने के लिए आप हमारा कफ्रेज कर रहा है सबस्वाइबाध सरा आप चले पर एक स्टेट में एक सर्विशन का इसी जॉब में चाहे पूलिस का हर एक जौब में या फिजकल टीचर को हर एक जौब में 5 परसेंट यहां तक किसी किसी एस्टेट में साइद 10 परसेंट का भी रिजर्शन है लेकिन हमको इस बात बहुत दुख के साथ काना पड़ा जा है कि विहार गौवर्मेंट में एक भी एक सर्विसमेंट के लिए किसी भी आधा है किनले को कि इसमें अपलाई कर सकते एक सर्विस्मेंट का जौटा कुसमें की तो छैप में जयदा तो हम यहां के जितने प्रसाशần हैं सब्सक्राइब करते हैं लेकिन बिहार में जो पुलीस अखास का दरोगा की भरती है उसमें उसके प्रक्रिया को लेकिए आपके क्या कहना है उसमें सबसे पेछा कि पारडाराशीता है कमी है तो हमको कैसे पंचण कि पास मिलना चाहिए लिए दाली केसा हो और टेलिए किना मार्स हैना सत्राइब कि यहां का देखते हैं कि इसमें को स्थनीटेपर नहीं दिया जाता हैं इंसर्च ट्प नहीं बताएं इंसर्च उस्ट्फ नहीं बताएं तो पूरी तरह से कड़का करें तो बच्चे को उसे नहीं हमारे सरकार है अम इतने सालों से पढ़ रहे हमारी जो हम वहां तो गाए हुए हमारे क्या दिमेरित हैं इसके वाज से हम सब्सक्राइब करें लेकिन जैसा यह बता रहे हैं कि दरुगा परिच्छा में इस बार नहीं दिया गया है टीचर है फिर अन्य पर इच्छाएं हैं उसमें इनको जगा नहीं दिया गया है जब कि आपको बताएं कि 15 या 20 साल के बाद वोलेंटरी रिटार्मेंट लेने के बाद यह जोब कर सकते हैं और हर एक राज ऐसी फैसलेटी देता है अपने राज के वैसे जवानो के लिए जो की अपना बहुत बहुमुले समय देश की सवाम बिताय रहते हैं तो जरूरत है कि बिहार में यह जो नदाजी किया जा रहा है एक सर्विसमें के साथ आर्मी में के साथ उन पर ध्यान दिया जाए और उनके लिए सीटों का आवंटन जो है वो बनाया जाए और में ज्यादा से ज्यादा लोगों को रखा जाए ताकि वो बिहार में भी आके अपने सेना के कौसल का परिचाह दे सके तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंदा है लाइक सेर करे हमारी चैनल दा इंडिया टॉप को सब्सक्राइब जरूए